प्रश्न नमबर एक, यूट्यूब किस देश की कमपनी है? आपके ओप्शन्स हैं A. जापान की, B. अमेरिका की, C. थाइलेंड की, D. नेपाल की, A. इसका सही ओप्शन्स है B. अमेरिका की, प्रश्न नमबर दो, भारत का राष्ट्रिय भूजन्स क्या है? आपके ओप्शन्स हैं A. डाल चावल, B. लिट्टी चोखा, C. खिचरी, D. की, A. इसका सही ओप्शन्स है C. खिचरी, प्रश्न नमबर ती, रेडियो का आविश्कार किस ने किया था? आपके ओप्शन्स हैं A. अलबर्ट आइंस्टीन ने, B. गुलेमो माकोनी ने, C. निकोला टेसला ने, D. चार्ल्स डाविन ने इसका सही ओप्शन्स है B. गुलेमा माकोनी ने, प्रश्न नमबर चार, कागस का आविश्कार किस देश में हुआ था? आपके ओप्शन्स हैं A. अमेरिका में, B. प्रूस में, C. चीन में, D. वियतनाम में इसका सही ओप्शन्स है C. चीन में, प्रश्न नमबर पांच, एक जी बी में कितने इमबी होते हैं? आपके ओप्शन्स हैं A. पंद्रह सो और इमबी, B. बारह सो और इमबी, C. ग्यारह सो बीस इमबी, D. एक हजार चौबीस इमबी इसका सही ओप्शन्स है D. एक हजार चौबीस इमबी प्रश्न नमबर च्छ, भारत के किस राज्य में सबसे पहले सूर्य निकलता है? आपके ओप्शन्स हैं A. गुजरात में, B. बिहार में, C. उत्तर प्रदेश में, D. अरुनाचल प्रदेश में इसका सही ओप्शन्स है D. अरुनाचल प्रदेश में प्रश्न नमबर साथ, भारत का राश्ट्रिय पल कौन सा है? आपके ओप्शन्स है A. अमूब, B. केला, C. आम, D. सेव इसका सही ओप्शन्स है C. आम, प्रश्न नमबर आठ, कौन सी सबजी खाने से दिमाग तेज होता है? आपके ओप्शन्स है A. टमाटर, B. आलू, C. पालक, D. लौकी इसका सही ओप्शन्स है C. पालक, प्रश्न नमबर नौ, कौन से ग्रह पर एक दिन एक साल के बराबर होता है? आपके ओप्शन्स है A. शुक्र ग्रह, B. बुद्ध ग्रह, C. मंगल ग्रह, D. शनी ग्रह इसका सही ओप्शन्स है A. शुक्र ग्रह, प्रश्न नमबर दस, राश्ट्रिय गान जंगन मन को किसने लिखा था? आपके ओप्शन्स है A. महात्मा गान्धी ने, B. रविंद नाथ टैगोर ने, C. जवाहर लाल नहरू ने, D. बनकिचंद चतजी ने इसका सही ओप्शन्स है B. रविंद नाथ टैगोर ने, प्रश्न नमबर ग्यारा, शिपकली का दिल एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? आपके ओप्शन्स हैं A. पांच सौ बार, B. छे सौ बार, C. आर्ट सौ बार, D. एक हजार बार इसका सही ओप्शन्स है D. एक हजार बार, प्रश्न नमबर बारा, मिसाल मैन के नाम से किसे जाना जाता है? आपके ओप्शन्स है A. अब्दूल कलाम को B. मनमोहन सिंग को C. जवाहर लाल नहरू को D. नरेंद्र मोदी को इसका सही ओप्शन्स है A. अब्दूल कलाम को प्रश्न नमबर तेरह कौन सा जानवर लोहे की कील भी खा सकता है? आपके ओप्शन्स है A. मगर मच B. हाथी C. हिरन D. शे इसका सही ओप्शन्स है A. मगर मच प्रश्न नमबर चौदा ताजमहल किस नदी के किनारे है? आपके ओप्शन्स है A. कालिंदी नदी B. गंगा नदी C. यमुना नदी D. नर्मदा नदी इसका सही ओप्शन्स है C. यमुना नदी प्रश्न नमबर पंद्रा ट्रेन को रोटने के लिए किस रंग के जंडे को दिखाया जाता है? आपके ओप्शन्स है A. हरा जंडा B. लाल जंडा C. पीला जंडा D. निला जंडा इसका सही ओप्शन है B. लाल जंडा दोस्तों अगर विडियो अच्छा लगा हो तो विडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए यदि आप ऐसे ही इंट्रेस्टिंग जी के क्वेश्चन देखना पसंद करते हो तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए धन्यवाद